How to hide application in your Infinix Note 12 Turbo. तो गाइस अगर आपने इस इन्फिनिक्स के Note 12 Turbo वाले स्मार्टफोन को परचेज़ किया है या परचेज़ करने का प्लान है, तो ऐसे में गाइस इस Infinix Note 12 Turbo के एक यूज़फुल और एडवांस फीचर के बारे में आपको अवेयर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो कि है हाइड एप्लीकेशन का। वैसे तो इस Infinix Note 12 Turbo में आपको कई सारे फीचर मिल जाते हैं, लेकिन एक फीचर है जो बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, जो कि है हाइड एप्लीकेशन। तो यहाँ पर इस यहाँ पर आपको यही बताऊंगा कि किस तरीके से आप इस इन्फिनिक्स के Note 12 Turbo में एप्लीकेशन को हाइड कर सकते हैं, like how to hide application in Infinix Note 12 Turbo. So guys topic start करने से पहले एक पॉइंट यहाँ पर मैं ऐड करना चाहता हूँ। मैंने यहाँ पर एक और सेकंड यूट्यूब चैनल और क्रिएट किया है जिस पे मैं कंप्लीटली डिफरेंट टाइप के कंटेंट वहाँ पर अपलोड करते रहता हूँ। तो जिस तरीके से आप मेरे इस चैनल को सपोर्ट कर रहे हो, उसी तरीके से मैं चाहता हूँ कि आप मेरे सेकंड यूट्यूब चैनल को भी सपोर्ट करें। उसका जो लिंक है वीडियो के डाउन साइड में है, वहाँ पर जाके आप मेरे सेकेंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो please subscribe my second YouTube channel, link उसका वीडियो के डाउन साइड में है। सो नाउ यहाँ पर आप लोगों को एक्सप्लेन करता हूँ किस तरीके से आपको एप्लीकेशन को हाइड करना है इस इन्फिनिक्स के Note 12 Turbo। ये जो वेरिएंट मेरे पास है ये है एट जी बी रैम और one twenty eight G B storage वाला वेरिएंट। तो एप्लीकेशन को हाइड करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर जो आपको एम्प्टी बार दिख रहा है इस पर आपको प्रेस करके रखना है। Then इसके बाद मेनू ऑप्शन में जाना है। मेनू ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा हाइड एप्लीकेशन का, यहाँ पर आपको टैप करना है एंड then इसके बाद स्टार्ट करके सबसे पहले आपको यहाँ पे पासवर्ड को सेट करना है। Then इसके बाद पासवर्ड सेट करने के बाद यहाँ पर डायरेक्टली आपको इसे स्किप करना है एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा फोटो को हाइड करने का, वीडियो को हाइड करने का, वॉइस को हाइड करने का। लेकिन यहाँ पर हम एप्लीकेशन को हाइड कर रहे हैं तो एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे आपको टैप करना है, हिडन ऐप्स के ऑप्शन पे। एंड then इसके बाद यहाँ पर आपको प्लस का आइकन पे टैप करना है। यहाँ पर आपको जितनी भी सारे एप्लीकेशन दिख रही है, जो भी आपको इस लिस्ट में एप्लीकेशन दिख रही है, सारे एप्लीकेशन को आप हाइड कर सकते हैं। यानी कि जो भी आपको यहाँ पर दिख रहा है सिर्फ उन्हीं एप्लीकेशन को आप हाइड करके रख सकते हो। तो मेरे केसेस में यहाँ पर मैं दो एप्लीकेशन को हाइड करूँगा। तो पहला है फेसबुक एप्लीकेशन और सेकंड है फ्री फायर एप्लीकेशन। तो यहाँ पर मैं अपनी ऐप लिस्ट में जाता हूँ और यहाँ पर अभी मैं एफ के अल्फ़ाबेट में हूँ, एफ के अल्फ़ाबेट में, और यहाँ पर मैं दो एप्लीकेशन को हाइड करूँगा, फेसबुक एप्लीकेशन और सेकंड है फ्री फायर मैक्स एप्लीकेशन। तो ये दोनों एप्लीकेशन अभी यहाँ पर शो हो रही है। तो लेट्स मैं एप्लीकेशन को हाइड करता हूँ। हाइड करने के लिए आपको टैप करना है, मेन ऑप्शन पे टैप करना है, हाइड ऐप्स पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको पासवर्ड एंटर करना है। Then इसके बाद हिडन ऐप्स पे क्लिक करना है, प्लस आइकन पे टैप करना है। यहाँ पर आपको इन दो एप्लीकेशन को पिक करना है। तो पहला है फेसबुक एप्लीकेशन, लेट्स मैं फेसबुक पे टैप करता हूँ और इसे हाइड करता हूँ। तो फेसबुक हाइड हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर आएगा फ्री फायर मैक्स, तो मैं फ्री फायर पे टैप करूँगा और यहाँ पर इसे हाइड करूँगा। तो यहाँ पर दोनों एप्लीकेशन हाइड हो चुकी है। उसके बाद यहाँ पर आपको डायरेक्टली अगर मैं एफ के अल्फ़ाबेट पे जाऊँ, यू कैन सी, तो एफ के अल्फ़ाबेट में यहाँ पर आपको फ्री फायर मैक्स एप्लीकेशन और फेसबुक एप्लीकेशन यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा। यू कैन सी अभी मैं एफ के अल्फ़ाबेट में हूँ और यहाँ पर अभी दोनों भी एप्लीकेशन नहीं है। दैट्स इट, बिकॉज दोनों भी एप्लीकेशन हाइड हो चुके हैं। अभी आपको फिर से एप्लीकेशन को अनहाइड कैसे करना है, तो इसके लिए फिर से आपको उसी सेक्शन में जाना है, टैप करके मेनू ऑप्शन में हाइड ऐप्स पे पासवर्ड एंटर करना है। देन इसके बाद यहाँ पर आपको हिडन ऐप्स पे क्लिक करना है और उसके बाद इस पर टैप करना है, एक्सपोर्ट करना है। अनहाइड करने के लिए फेसबुक पे भी आपको एक्सपोर्ट करना है एंड दैट्स इट. उसके बाद एप्लीकेशन अनहाइड हो चुका है। फिर उसके बाद आप फिर से जाएंगे एफ के अल्फ़ाबेट में, तो यहाँ पर आपको दोनों एप्लीकेशन दिख जाएगा, फेसबुक भी और फ्री फायर में, बिकॉज ये दोनों एप्लीकेशन को अभी मैंने अनहाइड कर दिया। तो बस इसी तरीके से आपको सिंपल तरीके से फेसबुक एप्लीकेशन या कोई भी एप्लीकेशन को आप हाइड कर सकते हैं इन्फिनिक्स के Note 12 Turbo वाले स्मार्टफोन में। I hope like this information. Thanks for watching. अगर आपको कुछ भी डाउट एंड क्वेश्चन है आप डायरेक्ट मुझे कमेंट सेक्शन पूछ सकते हैं और साथ ही साथ गाइस आप मेरे सेकंड यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसका लिंक वीडियो के डाउन साइड में है। Thank you.